एक रिपोर्ट के मुताबिक अब भारत में इंजीनियरिंग का शौक घटता जा रहा है, या ये कहें कि इंजीनियरिंग करने वालों की संख्या में कमी आती जा रही है। भारत में इंजीनियरिंग संस्थानों की हालात पतली हो रही है। आईआईटी और एनआईटी जैसे सरकारी और ख्याति प्राप्त संस्थानों को छोड़ दें तो आमतौर पर छात्र इंजीनियरिंग जैसे प्रोफेशनल विषयों से दूर भाग रहे हैं। लगता है कि अब इंजीनियरिंग का बूम भारत में कहीं ठहर गया है। सात से छह साल पहले शुरू हुआ ये मोहभंग का सिलसिला अब रुकता हुआ दिख रहा है और इसके रिजल्ट सामने आते हुए दिख रहे हैं, जो ये प्रूफ करते हैं कि उच्च शिक्षा के नए आंकड़े जो केंद्रीय मानव संसाधन विकास मंत्रालय के उच्च शिक्षा विभाग के अखिल भारतीय सर्वे यानी कि H I H E S ने जारी किए हैं, उसके मुताबिक बीटेक और एमटेक के दाखिलों में रिकॉर्ड गिरावट आई है, लेकिन उच्च शिक्षा की कुल नामांकन दर में उछाल आया है। लैंगिक विभेद इंडेक्स जीडीआई बहुत मामूली सा बढ़ा है, लेकिन लड़कियों की संख्या में अपेक्षाकृत वृद्धि भी हुई है, यानी कि शिक्षा के क्षेत्र में लड़कियां उन्नति कर रही हैं। कला, मानविकी और विज्ञान विषयों में लड़कियां ज़्यादा हैं और कॉमर्स में लड़के ज़्यादा हैं। तकनीकी कोर्सों में मास्टर डिग्री में दाखिला लेने वालों की संख्या 2015-16 में 18 लाख के करीब थी, तो 2018-19 के सत्र में ये संख्या बारह लाख छत्तीस हज़ार ही रह गई है, यानी कि करीब बत्तीस प्रतिशत की गिरावट दर्ज की गई है। इसी अवधि में बीटेक का नामांकन बयालीस लाख चौपन हज़ार से घटकर सिर्फ सैंतीस लाख सत्तर हज़ार रह गया है, यानी कि इसमें भी नौ प्रतिशत की गिरावट दर्ज की गई है। एमबीए, एमबीबीएस, बीएड और एलएलबी ये कुछ ऐसे प्रोफेशनल कोर्स हैं जिनमें छात्रों का रुझान अभी भी देखने को मिल रहा है। इन कोर्सों के दाखिले में पिछले पाँच साल के दौरान काफ़ी बढ़ोतरी देखी गई है। बीएड में 80 प्रतिशत का उछाल आया है। प्रोफेशनल कोर्सों में ये भारी गिरावट ऐसे समय में आई है जब उच्च शिक्षा में कुल नामांकन ऑल टाइम हाई यानी करीब पौने चार करोड़ है। पिछले साल ये साढ़े तीन करोड़ से कुछ ज़्यादा था। मानविकी, कला और वाणिज्य के क्षेत्रों में छात्रों की दिलचस्पी बढ़ी है। सर्वे में ये भी बताया गया है कि उच्च शिक्षा में सकल नामांकन दर जीईआर 2017-18 में 25.8 प्रतिशत था और 2018-19 में ये बढ़कर 26.3 प्रतिशत हो गया है। जीईआर के जरिए 18 से 23 साल के युवक युवतियां अंडर ग्रेजुएट और पोस्ट ग्रेजुएट कक्षाओं में दाखिले की दर मापी जाती है और इसी के आधार पर ये आंकड़े सामने आए हैं।
Subscribe our channel and press the bell icon for more updates.